आप देख सकते हैं हमारे वड़ी की सब्जी बनके तयार है वड़ी भी इसमें अच्छे से पग गई है और साथ में इसमें मसाला वड़ी के अंदर तक बहुत अच्छा पहुँच गया है और सब्जी बहुत रंगतदार बनी है जब में रेसिपीज के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए प्याल आइकन को प्रेस करें झू ओ म rulerska पापा मॉमी के चन में आप सळी का स्वागत है एकतार प्रेस की आप सभी को बहुत बहुत सभी काम नहीं क्योंकि इस दिन कोई भी सुब कारेंगे तो हमेशा सफल होगा जैसे राजस्तान में साध्य करते हैं, सगाई करते हैं इसके साथ इस दिन बहुत से लोग अपने सोना खरीदते हैं सोना खरीदना भी बहुत सुब होता है इसी सुब महरत पर हम आपके लिए तीन पार्ट के एक सीरीज लेका है है इसमें हम आपको बताएंगे कि आखा तीज के दिन क्या क्या बनाना चाहिए और क्या चीज खाना चाहिए इसी सीरीज के पहले भाग में हमने आपको आखातीज पर खाई जाने वाला खीच बनाना बताया था अब दूसरे पार्ट में हम आपको अकसे तर्टिया पर खाई जाने वाली आखी बड़ी की सब्जी बनाना बता रहे हैं इसके लिए सबसे पहले हम पैन में पानी लेंगे, यह हम दो कप पानी कलो कर लिया है और गये है युप कब रहा हम आपड़ी कवड़ी। दॉक हार भा dor कों होच वी टॉक है इसके अंदर हमा आधा कप देन के आकी बढ़ी डाल रहे हैं ऐसे विई घयान रगता धके आपको वडी कभी पटाल हो गया है एक मिनट तक हम बड़ी को उबाला है इसको बदने क बाद अब आप इसको बंद कर देंगे यह बाउल हमने इस बाउल के अंदर वडी को में निकाल और इसका पानी इसके अंदेर रखंब कि गरम पानी तो पाणी में पले पलेवलय और जादा पक जाएगी इसको एक मीनड़े पकाते हैं कभी जादा नहीं पकाते हैं अम बड़ी का मसाला बनाना नस्रोह करते हैं, इसके लिए हमने अधा कप दissez लिया है। अर एक चमच रNया नमक नलेंगे, इसके अरा नमक दलेंगे नलेंगे. कॉटर चमच हर्दी डालेंगे और एक चमच चन्मच दन्या पाउडर. बारा डाले अच्छे 돌 मिक्स कर लेगे इसको परले मिक्स करने का रीजन यह जब ᓲ Mudraeme डालते हैं डी के आंदर सॉकने के टाइम है उसको जल्दी सहीलाना पडता है तुद जल्दी नहीं हिलाएं के तो दे फटने की चांद सैज रहती है पहले सब मसाला डाल जाएंगे फिर आराम से अच्छे सहीला सकते हैं, यह अब हमारा मसाला तयार हो गया है, अभी हम कड़ाई में घी डालेंगे, कड़ाई बे अब हम 2 टेबलेस्पून घी डालेंगे, और गैस कर चालू करता हूं, आदा चमच हम दाल रहे हैं, वह अच्छ मिर्ची डाल रहे हैं ओर दो हम यह हरी मिर्ची डाल रहे हाथ से हम तोड़ के दालें गिसको आप कर लोग हार पर सभी सबीचि जया स्हाबूती बनाई जाती है तो मिर्ची भी आसे हम चांप शेमीentes ने NG बड़ाते होकि सोबस्टेशा बड़ा हाट से काटके डाला जाता हिसमें होड़े के अंतर मसाला शचांग काटके डाला जाता है verdade कि अब यवरकशी एंदर मोरा हम पगय है अब पयागर शरा हम विरान लोटने इसमें पादल केर सोब यह दई को इससे दई फटता नहीं है और मसाला बहुत अच्छा बनके तयार होता है आखी वड़ी की सब्जी में दई की खटाई ज्यादा अच्छी लगती है कुछ लोगों को पसंद होता है टमाटर डालना वो डाल देते हैं बाकि दई की ट्रेडिशनली यह सब्जी दई म बनाई जाती है आप देख सकते हैं हमारे भई इसनों बिल्कुल नहीं फटाए मसाले में दई बहुत ही अच्छा इंतन से पक रहा है आप देख सकते हैं हमारे मसाले जह से मसाला पकता है अपना गी छोड़ना सुरू कर देता है हमारे मसाला पकने लग गया देके गी छोट अप अध्रक का पाउडर डाल जाएंगे, आधा चम्मेश अध्रक का पाउडर भी है, इसको इसमें डाल जाएं है, इसको भी अच्छे से लादें इसमें 5-7 कडी पता हुआ है, उसको डाल जाते हैं हमारा मसाला पूरा पक गए है अब इस नहीं हमने जो वड़ी उबाल के रखी थी वो इसके अंदे डाल जाते हैं वड़ी भी हमारे अच्छी तरह से पकी हुई थी और मसाला भी हमने अच्छा पका लिया था इसको भी हम एक मिनिट के लिए और उबालेंगे जिसना की मसाला का टेस्ट है वड़ी के अंदर पर अच्छे से चला जाएगा उसके बाद में घेस बंद कर देगा अब हमारे एक मिनिट हो गया है और सब्जी अच्छे से उबल गई है अब इम घेस बंद कर देंगे और इसके अंदर हम पोदीना है उसको मसल के अब अब यह सर्विं के लिए तयार है आप देख सकते हैं हमारे वड़ी की सब्जी बनके तयार है वड़ी भी इसमें अच्छे से पग गई है और सातनी इसमें मसाला वड़ी के अंदर तक बहुत अच्छा पहुँच गया है और सब्जी बहुत रंगतदार बनी है पारपरिक तोर से वड़ी की सब्जी को अकसे तर्थिया के दिन खीच के साथ खाया आता है वैसे आप कभी भी रेगूलर डे में सब्जी बना के खा सकता है रोटी के साथ भी खाने में यह बहुत अच्छी लगती है तो आप भी इसे अपने घर में जरू प्राइब करें और इसी तर झाल